Chanakya IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं आनंद प्रकाश आप सबों का अभिवादन करता हूं, नमस्कार करता हूं और आप सबों को जोहार करता हूं। तो चलिए आज हम जो देखने जा रहे हैं ये उरांव जनजाति के बारे में, oraon tribe के बारे में हम देखेंगे और समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमारा Jharkhand में बत्तीस थर्टी टू ट्राइब हैं या उसी के परिप्रेक्ष्य में हम पहले संथाल जनजाति के बारे देख चुके हैं, तो आज हम देखने जा रहे हैं उरांव जनजाति के बारे में। तो देखिए और समझते जाइएगा oraon tribe. देखिएगा, दक्कन का पठारी क्षेत्र, दक्कन का पठारी क्षेत्र ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर, ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर उरांव जनजाति का मूल निवास स्थान माना जाता है। कौन सा? दक्कन का पठारी क्षेत्र। याद रखिएगा, ये दक्कन का पठारी क्षेत्र। ऐतिहासिक साक्ष्यों के आधार पर उरांव जनजातियों का यह मूल निवास स्थान माना जाता है। याद रखिएगा, plateau area of Deccan on the basis of historical evidence the original residence of Oraon tribe is considered. तो दक्कन का पठारी क्षेत्र। चलिए अब देखिए कुड़ुक शब्द का अर्थ क्या होता है। कुड़ुक शब्द देखिएगा, ये उरांव जनजाति की भाषा है जिसको कुड़ुक भी बोला जाता है। लेकिन कुड़ुक का जो कुड़ुक शब्द का अर्थ क्या होता है? मनुष्य होता है, मनुष्य। देखिए कुड़ुक शब्द, और उरांव जनजातियों की भाषा को आपका कुड़ुक ही कहलाता है। Meaning of the word Kurukh man, यानी कि कुड़ुक शब्द का अर्थ मनुष्य कहलाता है, मैन कहलाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। उरांव जनजातियों की महिलाओं की एक भंगिमा है। चलिए देखिए, कुड़ुक का संबंध, कुड़ुक का संबंध द्रविड़ भाषा समूह से है। किससे है? द्रविड़ भाषा समूह से है। किसका संबंध? कुड़ुक का संबंध। Kurukh belongs to the Dravidian language group. समझ रहे हैं? कुड़ुक का संबंध द्रविड़ भाषा समूह से है। तो ये किस भाषा परिवार से आता है कुड़ुक? द्रविड़ भाषा परिवार से आता है। चलिए अब आइए, उरांव जनजाति किस समूह से है? द्रविड़ समूह से है। याद रखिएगा, ये jpsc प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर सब है ये, तो ये सब आप ध्यान देते हुए पढ़िएगा, समझते हुए। उरांव जनजाति किस समूह से संबंध रखती है? द्रविड़ समूह से। Oraon tribe belongs to the Dravidian group, याद रखिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे oraon tribe की एक भंगिमा, महिलाएं अपने वाद्य यंत्र के साथ नृत्य करती हुई। चलिए देखिएगा, उरांव जनजाति का, उरांव जनजाति का प्रथम वैज्ञानिक अध्ययन किसने किया था? उरांव जनजाति का जो प्रथम वैज्ञानिक अध्ययन किसने किया था? तो यह याद रखिएगा, डॉक्टर शरत चंद्र राय ने किया था। किसने किया था? शरत चंद्र राय ने किया था, याद रखिएगा। The first scientific study of Oraon tribe was done by Sarat Chandra Rai या शरत चंद्र, याद रखिएगा। उरांव जनजाति के संबंध में किसने अध्ययन किया? तो आपका शरत चंद्र राय जी ने। देखिए अब आता है युवा गृह। जैसे कि क्वेश्चन में पूछता है उरांव जनजातियों का युवा गृह क्या था या क्या है, अक्सर ये मिलान के रूप में भी पूछता है। अलग-अलग ट्राइब का दे दिया रहेगा, आपको उस पर मिलाना है, सही मिलान बैठाना है। तो याद रखिएगा युवा गृह यानी कि यूथ होम क्या कहलाता है? धुमकुरिया। धुमकुरिया किस जनजाति का युवा गृह है? तो आप क्या बोलिएगा? Oraon tribe. ठीक है, धुमकुरिया।
देख रहे हैं, समझ रहे हैं? चलिए अब आगे बढ़ते हैं। उरांव जनजाति में पंचायत को क्या बोला जाता है? उरांव जनजातियों में पंचायत को क्या बोला जाता है? पंचायत को बोला जाता है पंचारो। याद रखिएगा, उरांव जनजातियों का, हर जनजातियों का अपना एक पंचायत होता है। तो उरांव जनजातियों का जो पंचायत होता है उसको बोला जाता है पंचारो। पंचायत क्या बोला जाता है? पंचारो। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। पुरुषों के द्वारा, मतलब जो पुरुष वर्ग जो होते हैं, मेल वर्ग, पुरुषों के द्वारा त्योहार के समय पहना जाने वाला वस्त्र। oraon tribe में जो पुरुष वर्ग त्योहार के समय में जो वस्त्र धारण करते हैं या पहनते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है? केरिया कहलाता है। क्या कहलाता है? केरिया। याद रखिएगा, ये पुरुषों के द्वारा त्योहार के समय पहना जाने वाला वस्त्र क्या कहलाता है? केरिया। The cloth worn by men during the festival is called Keria. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखते हुए समझते हुए oraon tribe की एक रूपरेखा देखिए, उनकी भंगिमा देखिए। महिलाओं के द्वारा, वो था पुरुष, अब आया महिला। महिलाओं के द्वारा त्योहार के समय, महिलाओं के द्वारा त्योहार के समय पहना जाने वाला वस्त्र क्या कहलाता है? खनरिया। क्या कहलाता है? खनरिया कहलाता है। महिलाओं के द्वारा त्योहार के अवसर पर पहना जाने वाला वस्त्र क्या कहलाया? खनरिया। The cloth worn by women during the festival is called Khanriya. याद रखिएगा, खनरिया। महिलाओं के द्वारा त्योहार के समय पहना जाने वाला वस्त्र खनरिया कहलाता है। चलिए अब देखिए, oraon tribe में का जो पह-, प्रमुख नृत्य है, है ना, डांस है, वो क्या कहलाता है? जदूर। याद रखिएगा, oraon tribe का प्रमुख नृत्य जदूर कहलाता है, है ना। मेजर डांस क्या कहलाया? जदूर। याद रखिएगा, oraon tribe का जदूर नृत्य। धुमकुरिया युवागिरी, ठीक है, यूथ होम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। उरांव जनजाति द्वारा, उरांव जनजाति द्वारा विभिन्न अवसरों पर, उरांव जनजाति द्वारा विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले शिकार, याद रखिएगा।
उरांव जनजाति द्वारा विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले शिकार। Hunting done by Oraon tribe on various occasions. तो देखिए, बैसाख माह में कौन सा शिकार किया जाता है, क्या कहलाता है? बिसु सेंद्रा। बिसु सेंद्रा, बिसु सेंद्रा बैसाख माह में, है ना। अब विभिन्न अवसरों पर। और फागुन में क्या किया जाता है, कौन सा शिकार विभिन्न अवसर पर जो शिकार किए जाते हैं, तो फागुन माह में ये जो शिकार करते हैं उनका क्या नाम है? फागु सेंद्रा। यही फगुआ, फागु, फागुन इसी से आया है। सेंद्रा शिकार, सेंद्रा का मतलब यही शिकार होता है, हंटिंग। फागुन, फागु सेंद्रा। अब सावन के माह में, सावन या श्रावण, सावन, उसमें कौन सा हंटिंग किया जाता है? जेठ शिकार। सावन, जेठ हंटिंग। तो ये सब oraon tribe का विभिन्न अवसरों पर किया जाने वाले शिकार के संदर्भ में ये बातें देखी जा रही हैं। बैसाख में बिसु सेंद्रा किया जाता है, फागुन माह में फागु सेंद्रा किया जाता है और सावन में जेठ शिकार किया जाता है। ये सब किसका प्रारूप है या ये सब करने की जो विभिन्न अवसरों पर किए जाने वाले जो शिकार हैं ये किस ट्राइब से संबंधित हैं? Oraon tribe. बस इसको खाली क्या आप लोगों को ध्यान देना है। अब हम देखते हैं दौराहा शिकार। उरांव जनजाति में शिकार का एक प्रारूप है अलग सा, दौराहा शिकार। दौराहा शिकार किसे कहते हैं? अनौपचारिक शिकार को कहा जाता है। दौराहा hunting, informal hunting is called. अनौपचारिक, एक हुआ औपचारिक, ये हुआ अनौपचारिक शिकार को कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। धान की फसल कटने के बाद उरांव जनजाति में वर्ष का प्रारंभ होता है। वर्ष का प्रारंभ होता है। धान की जब फसल काट ली जाती है तब वर्ष या नया वर्ष प्रारंभ माना जाता है।
The year begins in the Oraon tribe after the paddy crop is harvested. ठीक है, धान की फसल कटने के बाद उरांव जनजाति में वर्ष का शुभारंभ माना जाता है, वर्ष का शुभारंभ माना जाता है, शुभारंभ माना जाता है, याद रखिएगा, धान की फसल कटने के बाद। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए एक तस्वीर जनजातियों की, देखिए अब आता है भूइहर, याद रखिएगा भूइहर, ये सब चीज क्वेश्चन में अक्सर पूछे जाते हैं। भूइहर प्रारंभ में छोटा नागपुर क्षेत्र में, छोटा नागपुर क्षेत्र में आकर जंगलों को, जंगलों को साफ करके कृषि कार्य करने वाले उरांवों को कहा जाता है, याद रखिएगा। भूइहर आज भी हम देखते हैं, भूइहरी जमीन सब बोलते हैं। तो ये भूइहर जमीन क्या होता है? प्रारंभ में छोटा नागपुर क्षेत्र में आकर जंगलों को साफ करके कृषि कार्य करने वाले उरांव को कहा जाता है। ठीक है, यही है भूइहर। भूइहर initially the Oraons who came to Chotanagpur area and cleaned the forests and did agricultural work are called. ठीक है, यानी कि प्रारंभ में छोटानागपुर क्षेत्र में आकर जंगलों को साफ करके कृषि कार्य करने वाले उरांव को भूइहर कहा जाता है, याद रखिएगा, भूइहर कहा जाता है। आज इसी के परिप्रेक्ष्य में हम देखते हैं भूइहरी जमीन है ना, तो यही चीज है कि छोटा नागपुर में oraon tribe आए और यहाँ जंगलों को साफ किए और अपने रहने के लिए मकान बनाए और वहाँ पर अपना कृषि कार्य करने लगे। तो उसी के दरमियान उनकी जमीनों को भी आप देखिएगा भूइहरी जमीन बोला जाता है और ऐसे कार्य करने वाले उरांव को भूइहर कहा जाता है। चलिए अब आया पसरी। पसरी किसे बोलते हैं? पसरी उरांव जनजाति में मेहनत का विनियम करने वाले या करने की प्रथा है, है ना। उरांव जनजाति में मेहनत का विनियम करने की प्रथा है, मेहनत, पसरी।
विनियम। पसरी, there is a practice of exchange of hard work in Oraon tribe. देख रहे हैं, यानी कि उरांव जनजाति में मेहनत का विनियम करने की प्रथा है। एक दूसरे के मदद करते हैं, एक दूसरे के कामों में मदद करने की परंपरा देखने को मिलती है। किसमें? उरांव जनजाति में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।